नमस्कार दोस्तों, हम पढ़ने वाले हैं हमारा राजस्थान पाठ्यपुस्तक जो है कक्षा आठ, उसका पाठ नौ हम पढ़ने वाले हैं। तो ग्रामीण और शहरी प्रशासन। तो इस पाठ में प्रिय विद्यार्थियों, हम इन जो टॉपिक है वो मुख्यतः ये रहेंगे। मतदाता सूची में आपको पता है 18 वर्ष की आयु होने के बाद में आप वोटर बन जाते हैं, मतदाता बन जाते हैं। तो उसके लिए नाम किस तरह से जुड़वाया जाता है, कौन-कौन से फॉर्म होते हैं, एक तो उनकी जानकारी, बी एल ओ आपने नाम सुना होगा क्या होता है। फिर ग्रामीण प्रशासन में त्रिस्तरीय जो ग्रामीण और जिला प्रशासन है, शहरी प्रशासन है, ग्रामीण प्रशासन और शहरी प्रशासन, इनका हम ढांचा देखेंगे, इनके कार्य देखेंगे। और सीईओ, ईओ, बीडीओ, वीडीओ आदि जो अधिकारी है इन प्रशासन में, ग्रामीण और शहरी, इनके क्या-क्या कार्य है, भूमिकाएं, फुल फॉर्म, ग्राम सभा और इसकी बैठकें, इसकी साल में चार बैठकें होती है, कब कब होती है उनकी हम बात करेंगे और लास्ट में अभ्यास प्रश्न देखेंगे। तो आप कक्षा आठ के विद्यार्थी है तो आपके लिए पाठ इंपॉर्टेंट है ही। साथ ही अगर आप चाहे आर एस प्री या मेंस की तैयारी कर रहे हैं, first grade, second grade, REET, police, पटवारी, एसीएफ, राजस्थान से जुड़ा कोई भी एग्जाम दे रहे हैं तो बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए बहुत ही शानदार और बेहतरीन पुस्तक है ये ग्रामीण व शहरी प्रशासन। तो इसमें मुख्य बातें हैं, उनको हम देखेंगे, हाईलाइट भी मैंने कर रखी है। तो देखिए, जैसे इसमें यहाँ कहा गया है कि ये बच्ची है वो पूछ रही है, सोनू है, उसने पूछा है कि 18 वर्ष की होने जा रही है तो आने वाले समय में उसे भी मतदान का अधिकार मिलेगा। तो ये बात आप जानते हैं कि आपकी आयु अगर 18 वर्ष हो गई है तो आप जो है वोटर लिस्ट में नाम जुड़ा सकते हैं। अभी इसमें अभियान भी चल रहा है दोस्तों, और मैं भी इस अभियान में जो है कुछ भूमिका निभा रहा हूँ सुपरवाइज़र की। तो एक एक दो हज़ार इक्कीस को 18 वर्ष की जिनकी आयु होने जा रही है, हाँ नया साल लगने वाला है ना, जिनकी आयु 18 वर्ष होने जा रही है आपकी या आपके परिवार में, तो आप अपना नाम वोटर लिस्ट में लिखा दीजिए। कैसे आपको किससे मिलना होगा, आपके क्षेत्र के यानी आपके परिवार का जहां वोट पड़ता है ना, वो कहलाता है आपके एरिया का बूथ। उस बूथ के ऊपर आपको बी एल ओ यानी बूथ लेवल अधिकारी जो है बी एल ओ, ये सामान्यतः अध्यापक ही होते हैं, कई बार अन्य कर्मचारी भी हो सकते हैं, वहाँ से उससे मिलें या उसके नंबर है उनसे कांटेक्ट कर लें, या हो सकता है वो आपके घर भी आ जाएं। तो ये 20 नवंबर तक अभी अभियान चल रहा है। हर साल दिसंबर के माह में, 20 नवंबर नहीं है 20 दिसंबर होगा, हर साल दिसंबर के माह में ये अभियान चलता है कि जो आगामी एक तारीख को 18 वर्ष के होने वाले हैं उनके नाम जोड़े जाते हैं। अब इसके लिए आपको कैसे पता चलेगा, या तो आपका जन्म 2002 में चाहे किसी भी तारीख को हुआ हो, या फिर आपका जन्म एक एक दो हज़ार तीन को हुआ है तो भी आप एक एक दो हज़ार इक्कीस को 18 वर्ष के हो रहे हैं। आपका जन्म अगर 2 तारीख को हुआ है तो आपका नाम इसमें नहीं जुड़ेगा।
तो एक एक दो हज़ार तीन या इससे पहले आपका जन्म हुआ है तो आप अपना नाम वोटर लिस्ट में ज़रूर जुड़ाइए और मतदान का प्रयोग कीजिए, क्योंकि लोकतंत्र की सबसे बड़ी शक्ति प्राण तो मतदान ही है ना। तो यहाँ यही बात इसमें समझाई गई है कि विभिन्न सरकारी कर्मचारियों को यह कार्य सौंपा जाता है, वो घर घर जाकर सर्वे करते हैं और 18 वर्ष के जो युवक युवतियाँ हैं उनके नाम जोड़ते हैं। इसके लिए क्या करना होता है, फॉर्म नंबर छः आता है एक, वो बीएलओ आपको दे देगा, आपको कहीं बाजार से खरीदने की आवश्यकता नहीं है। तो इसमें आपकी फ़ोटो लगती है, आयु का प्रमाण लगता है, चाहे वो जन्मतिथि के लिए मार्कशीट हो कोई और हो। तो फॉर्म नंबर छः, फॉर्म नंबर सात और आठ वो बीएलओ के अन्य कार्य होते हैं। किसी का नाम जैसे मान लो हटाना है मतदाता सूची से, मान लो मृत्यु हो गई है या पलायन कर गए हैं या विवाह होकर कहीं दूसरी जगह चली गई है कोई महिला, तो उसका नाम हटाना भी पड़ता है, तो उसके लिए होता है फॉर्म आठ। और फिर माफ़ी चाहूँगा फॉर्म सात, और फिर एक फॉर्म आठ और होता है, वो नाम में जैसे संशोधन, मान लीजिए नाम में कोई त्रुटि है इत्यादि के लिए। तो शिक्षक सोनू ने पूछा कि फिर आप विद्यालय में नहीं पढ़ाते हैं क्या? तो शिक्षक ने बोला, नहीं बेटा, यह पढ़ाने के अतिरिक्त कार्य है जिसे जिला प्रशासन द्वारा सौंपा गया है। तो जो अध्यापक होते हैं वो विद्यालय में पढ़ाने के अलावा ये जो कार्य है बीएलओ वाला, जिनके पास चार्ज होता है, वो ये काम करते हैं। और क्योंकि जिम्मेदारी दी जाती है, तो अब यहाँ पे बात आई है कि जैसे घर में मुखिया जो है वो जिम्मेदारी देता है तो सदस्यों को करनी होती है, और मुखिया की जिम्मेदारी होती है घर के सदस्यों की सुरक्षा। इसी तरह से जिला प्रशासन यानी कलेक्टर महोदय के द्वारा एसडीएम महोदय को और एसडीएम महोदय के द्वारा बीएलओ को जो है, एसडीएम महोदय सुपरवाइज़र को देते हैं निर्देश और सुपरवाइज़र देते हैं बीएलओ को। तो इस तरह से कड़ी दर कड़ी जो है ये काम चलता है। तो यहाँ वही बात की गई है कि जैसे घर का प्रशासन मुखिया और घर के सदस्यों के कार्य और दायित्व से पूरा होता है, उसी तरह से हमारा जो प्रशासन है, चाहे वो गांव का हो या शहर का हो, वो भी अलग-अलग तरीके से चलता है। तो इसके लिए तीन स्तर यानी त्रिस्तरीय व्यवस्था की गई है। गांव में होती है ग्राम पंचायत। अब अगर आप गांव के निवासी हो तो आसानी से समझ में आ जाएगा, आप शहर के निवासी हो तो थोड़ा सा इसको समझना होता है। तो जैसे ये गांव हो गया और कई गांवों को या मान लीजिए एक गांव को मिलाकर पंचायत बन जाती है, उसको भी वार्डों में बांटा जाता है, लगभग सात वार्ड, आठ वार्ड, नौ वार्ड, इस तरह से। फिर इन गांव, कई गांवों को जो ग्राम पंचायतें हैं उनके ऊपर होती है पंचायत समिति, और इन कई पंचायत समितियों के ऊपर हो, होता है जिला, तो जिला परिषद, जिला स्तर पे जिला परिषद। अब हम ग्रामीण स्वशासन की बात करते हैं तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो हुआ था उसमें पंचायती राज व्यवस्था है, इसको अपनाया गया है और इसको संवैधानिक दर्जा दिया गया है। वैसे आपको याद होगा दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ नागौर जिले से पंचायती राज की शुरुआत हुई थी, मगर संवैधानिक दर्जा जो है वो तिहत्तरवें संविधान संशोधन में दिया गया था।
अब इसके लिए संविधान में, मूल संविधान में जो अनुसूचियां थी उसमें आगे अनुसूची और जोड़ी गई ग्यारहवीं, दसवीं के बाद में। ग्यारहवीं अनुसूची जो है उसमें पंचायती राज का वर्णन है। बारहवीं अनुसूची में जो शहरी स्वशासन है उसका वर्णन है। तो ये जो त्रिस्तरीय ढांचा है इसमें उनतीस कार्य, ध्यान रखना ट्वेंटी नाइन, उनतीस कार्य जो है वो दिए गए हैं पंचायतों को। सोनू ने पूछा ये त्रिस्तरीय ढांचा क्या है, तो ये इस तरह का है। देखिए आप, जैसे गांव में हो गई ग्राम पंचायत और मुखिया कौन होता है, सरपंच, ठीक है, और बाकी होते हैं पंच। पंचों का चुनाव सीधा जनता करती है, सरपंच का चुनाव भी सीधा जनता करती है। एक पद और होता है उप सरपंच। तो अभी ये काम भी मुझे प्रैक्टिकल सरपंच के चुनाव में मैंने रिटर्निंग अधिकारी की भूमिका निभाई थी, तो एकदम प्रैक्टिकल नॉलेज आपको बता देते हैं। उप सरपंच, तो ये जो पंच है ये अपने में से फिर उप सरपंच का चुनाव करते हैं, या तो निर्विरोध, निर्विरोध नहीं होता है तो इन पंचों का ही वोट लगता है, सात आठ जो भी पंच होते हैं, और फिर सरपंच का चुनाव करते हैं, उप सरपंच का। तो सरपंच का और पंच का चुनाव जो है वो जनता सीधे करती है। सरपंच के चुनाव के लिए आजकल ईवीएम मशीन काम में आती है। पंचों के चुनाव के लिए अभी भी मत पेटी जो है, एक बॉक्स होता है बड़ा लोहे का, और पर्चियाँ होती है छपी हुई, चिन्ह होता है, उन पे मोहर लगानी होती है मतदाताओं को, जिसे बोलते हैं शुभंकर। वो ऐसे स्वस्तिक टाइप का सा चिन्ह होता है, वैसे गोला लिए हुए, और वो फिर पर्ची को समेट के इस बॉक्स में डालते हैं, फिर उनमें उनको गिननी होती है, काउंटिंग होती है। तो ये सारा काम उसी दिन हो जाता है नाइट तक। ग्राम पंचायतों के ऊपर होती है पंचायत समिति, और पंचायत समितियों के ऊपर होती है जिला परिषद। अब ये तो एक ही होगी एक ज़िले में, ये एक ज़िले में छः सात आठ ज़िले की साइज के अनुसार, और ये एक पंचायत समिति के अंदर भी ग्राम पंचायतें भी उसकी आकार के आधार पे होती है। ग्राम पंचायत में सरपंच साहब हो गए, ये तो हो गए राजनीतिक प्रतिनिधि, जनप्रतिनिधि, जनता के द्वारा चुना हुआ प्रतिनिधि, और ये हो गया सरकारी अधिकारी कर्मचारी, जिसको पहले ग्राम सेवक बोला जाता था, अब नाम हो गया है ग्राम विकास अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी। तो ये दोनों मिलकर राजनीतिक और प्रशासनिक कार्य करते हैं। पंचायत समिति में प्रधान जी होते हैं, आपने नाम सुना होगा प्रधान, अभी चुनाव भी हुए हैं। और प्रधान की सहायता के लिए प्रशासनिक कार्यों के लिए होता है खंड विकास अधिकारी, बीडीओ, नाम सुना होगा आपने, बीडीओ साहब सुना होगा कि अरे बीडीओ साहब आए हुए हैं। तो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, ये आरएस भी होता है, अधीनस्थ सेवाओं में है शायद, और उसके अलावा और भी सेवाओं के और भी जो सेवाएं हैं उनके लोगों को भी इसकी जिम्मेदारी दी जा सकती है। जिला परिषद, जिला परिषद में जिला प्रमुख, राजनीतिक प्रतिनिधि और मुख्य कार्यकारी अधिकारी होता है, ये आरएस ऑफिसर होता है, सीनियर आरएस। तो ये जो है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, ये प्रशासनिक कार्य देखते हैं पूरे ज़िले का। तो इस तरह से। अब जिला प्रमुख की बात करें तो जिला प्रमुख का चुनाव कौन करता है? ये जो जिला परिषद के जो सदस्य, जिनको शॉर्ट में लिखा रहता है जिप सदस्य, अभी आप लोग अखबारों में देखना बहुत सारी बधाइयाँ मिलेगी जिप सदस्य बनने के लिए बधाई। तो जो जिला परिषद के जो सदस्य बनकर आए हैं अलग अलग वार्डों से, पूरे जिले को भी वार्डों में बांटा जाता है। फिर ये अपने में से ही एक व्यक्ति को बहुमत के आधार पर जिला प्रमुख बनाते हैं। इसी तरह से पंचायत समिति के जो सदस्य हैं, अभी हमने चुनाव करवाए थे तो इनके लिए ईवीएम भी थी, आपने वोट दिया तो आपको याद होगा, जिसमें एक में तो आसमानी कलर था नीला और इसके लिए कलर था पीला, पीले कलर की पर्ची, नीले कलर की पर्ची, इस तरह से। तो यहाँ जो है प्रधान का चुनाव भी अप्रत्यक्ष रूप से होता है, जो चुने हुए लोग हैं ना वो करते हैं। इसमें भी जो इसी के जो सदस्य ना चुने हुए वो करते हैं, और जनता प्रत्यक्ष रूप से इनके सदस्यों को वोट देती है, यहाँ पर भी इसके सदस्यों को वोट देती है। ग्राम पंचायत में जनता दो वोट देती है, यहाँ भी दो वोट देगी पंचायत समिति जिला परिषद के लिए, और यहाँ जनता देती है गाँव में एक तो पंचों को सीधा वोट और एक सरपंच को। तो यहाँ सरपंच सीधा जनता द्वारा चुना हुआ है और यहाँ जो मुखिया है दोनों वो अप्रत्यक्ष रूप से चुने हुए हैं। अब इनके आप कार्य देख लो, जिला परिषद का, पंचायत समिति का, ग्राम पंचायत का। तो देखो ग्राम पंचायत है गांव में, तो गांव में स्वच्छता, पेयजल, प्रकाश की व्यवस्था, मनरेगा संबंधी कार्य, सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी जो उचित मूल्य की दुकान, राशन कार्ड वाली, ग्रामीण सड़कों का रख रखाव, जन्म मृत्यु, पहले ये देख लेते हैं ग्रामीण वाला, विवाह का पंजीकरण, आपदा महामारी आ गई, चारागाह, वन का विकास, पशु मानव स्वास्थ्य, परिवार कल्याण, भौतिक संसाधन का विकास। पंचायत समिति का कार्य क्या है? पंचायतों के यानी जो जो है ना ग्राम पंचायत है उनके कार्यों का समीक्षा और पर्यवेक्षण, सरपंच और पंचों को प्रशिक्षण और मार्गदर्शन देना, आपस में समन्वय बिठा के रखना इनमें और इनमें, जिला और सरपंच इनके बीच में, साधारण सभा की बैठक का आयोजन करना, रजिस्टर में संधारण करना, बोर्ड लगवाना, वास्तविक व्यय वगैरह, पशु मेलों का आयोजन करना। अब हम देखते हैं जिला परिषद के। जिला परिषद का कार्य क्या हो गया? इन दोनों का पर्यवेक्षण करना, सुपरविजन करना, ठीक है, और जो निधियां हैं उनका अंतरण करना यानी जो कोष वगैरह है, ग्रामीण स्वच्छता का ध्यान रखना, जनता की शिकायतों को दूर करना, प्राथमिक शिक्षा की गुणवत्ता सुनिश्चित करना इत्यादि कार्य है। तो ये जो कार्य है इनका आपके एग्जाम में प्रश्न आ सकता है और बड़े एग्जाम में भी आ सकता है। ग्राम पंचायत, अब हम पुनः समझते हैं ग्राम पंचायत क्या है। ग्राम पंचायत लोकतंत्र की प्रथम इकाई है, जो वार्ड पंच, उप सरपंच और सरपंच से मिलकर गठित होती है। इनको जनता सीधे चुनती है। आयु इनके लिए 21 वर्ष चाहिए, ध्यान रखना। आप वार्ड पंच का या सरपंच का या उप सरपंच का चुनाव लड़ना चाहते हैं तो मिनिमम आयु कितनी होनी चाहिए आपकी? 21 साल। आप विधायक का चुनाव लड़ना चाहते हैं तो आपकी होनी चाहिए 25 साल। तो वार्ड मेंबर का शहरों में भी 21 साल ही है, विधायक के लिए 25 साल, एमपी के लिए 25 साल, लोकसभा विधानसभा के सदस्य के लिए, विधान परिषद और राज्यसभा के लिए 30 वर्ष, राष्ट्रपति के लिए 35 वर्ष और वोटिंग के लिए 18 वर्ष वोट देने के लिए। कार्यकाल होता है पाँच साल। चुनाव करवाता है राज्य चुनाव आयोग, ध्यान रखना। अब ग्राम पंचायत का मुखिया होता है सरपंच, मगर सरपंच को अविश्वास प्रस्ताव द्वारा हटाया भी जा सकता है, मगर यह अविश्वास प्रस्ताव चुनाव होते ही नहीं आ सकता, इसमें कुछ नियम है, एक या दो साल बाद आ सकता है। अब इनके लिए ग्राम पंचायत में सचिव का कार्य करता है ग्राम विकास अधिकारी, और बैठक की कार्रवाई को लिखना होता है, रिकॉर्ड रखता है। और ग्राम पंचायत की प्रत्येक माह में कम से कम दो बैठकें होती है, जो बना हुआ होता है वहाँ केंद्र, वहाँ पर राजीव गांधी केंद्र, अटल सेवा केंद्र भी नाम था पहले। अब आपकी यहाँ है कि अगर आप गांव के निवासी हैं तो आपका सरपंच कौन है। इन सभी को पद की शपथ, सरपंच, उप सरपंच और वार्ड पंच, इनको पद की शपथ कौन दिलाता है? रिटर्निंग अधिकारी दिलाता है, जो भी दायित्व मैंने चुनाव में निभाया था, इन सभी को पद की शपथ। और उप सरपंच का चुनाव होता है अप्रत्यक्ष, यानी कि ये वार्ड पंच है ना, वो देते हैं। और इन दोनों का होता है डायरेक्ट, जनता वोट देती है, एक इसको और एक इनको, दो वोट उनके लगते हैं वार्ड पंच और सरपंच के लिए। तो आप अपने गांव के सरपंच का नाम कमेंट कर सकते हैं। अब पंचायत समिति आ गई तो जो जिला परिषद है, यानी जिला है, उसको कई विकास खंडों में बांटते हैं और कई गांवों को मिलाकर पंचायत समिति बनती है। विकास खंडों पर ही पंचायत समिति का गठन किया जाता है, उनको विकास खंड नाम बोलते हैं। ब्लॉक निर्वाचित सदस्य ही प्रधान और उप प्रधान का चुनाव करते हैं। सरपंच, ये ध्यान रखना, पंचायत समिति में पंचायत समिति के क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ग्राम पंचायतों के सरपंच इनके पदेन सदस्य होते हैं। यानी सरपंच जो है ना, इनके सदस्य स्वतः ही पदेन माने जाते हैं, बाकी जनता चुनती है वो तो अलग है ही, मगर सरपंच भी पदेन सदस्य माने जाते हैं। मगर जो प्रधान है उसके चुनाव में शायद ये वोटिंग नहीं कर सकते। और इसके लिए पंचायत समिति के लिए न्यूनतम 25 वर्ष की आयु है। प्रधान और उप प्रधान को पंचायत समिति संबंधी कार्यों में मदद के लिए राज्य सरकार द्वारा एक खंड विकास अधिकारी बीडीओ जो है वो नियुक्त किया जाता है और पंचायत समिति के सदस्यों का कार्यकाल भी पाँच साल होता है। अब जिला परिषद ये शीर्ष संस्था होगी, जिले पर होती है। जिले में कई वार्डों, जिले को कई वार्डों में बांट के वोट लगता है। जिला परिषद के सदस्य नियुक्त होते हैं और अपने में से एक व्यक्ति को जिला प्रमुख बनाते हैं। कई ग्राम पंचायतों को मिलाकर एक वार्ड बनाया जाता है, प्रत्येक वार्ड से एक सदस्य चुना जाता है। और यहाँ भी ध्यान रखें, जिला परिषद है तो उस जिले में आने वाली समस्त पंचायत समितियों के प्रधान, ठीक है। अब इसमें जो प्रधान है भी, उसमें तो सरपंच पदेन सदस्य थे, इसमें प्रधान पदेन सदस्य होंगे। साथ ही साथ एक जिले में कई विधानसभा क्षेत्र होते हैं तो जो एमएलए है विधानसभा सदस्य, ठीक है। साथ ही साथ एक जिले में लोकसभा और राज्यसभा की सीट भी होती है। लोकसभा की तो अवश्य होती है लगभग, और राज्यसभा का भी अगर होती है तो वो जो सदस्य है वो भी इसके पदेन सदस्य, यानी प्रधान और एमपी और एमएलए, इसके पदेन सदस्य यानी स्वतः इसके सदस्य माने जाते हैं। और इनमें एक मुख्य कार्यकारी अधिकारी होता है जिसको बोलते हैं सीईओ। आय के स्रोत, ग्राम पंचायत को आय कहाँ से प्राप्त होती है? सबसे बड़ा स्रोत तो केंद्र सरकार, राज्य सरकार जो अनुदान देती है वो है। उसके अलावा भवन कर, वाहन कर, क्रय विक्रय पर कर, मेले, हाट, बाजार, सरकार से प्राप्त अनुदान, समुदाय से प्राप्त अनुदान, दोषियों से एकत्र दंड राशि। पंचायत समिति, पंचायत समिति के लिए भी आय के स्रोत है, व्यवसाय, उद्योग, रोजगार इत्यादि, बाजार। जिला परिषद के लिए भी अनुदान, वसूलियाँ, राजस्व प्राप्ति का हिस्सा आदि। आपके क्षेत्र में सार्वजनिक वितरण प्रणाली की दुकान अगर बंद रहती है तो आप इसकी शिकायत किससे करेंगे? तो आप अपने जो या तो जनप्रतिनिधि है, या जैसे चाहे वार्ड पार्षद हो, चाहे पंच हो, सरपंच हो, या जो प्रशासनिक अधिकारी है, चाहे गांव में आपके ग्राम विकास अधिकारी हो, या शहर में आपके जो शहर में आपके जैसे एसडीएम महोदय, तहसीलदार इत्यादि। अब ग्राम सभा की हम बात करें, देखो ग्राम पंचायत का मतलब हुआ कोई गांव है और उसमें पंचायत जो है यानी मुख्यालय उसका पंचायत का, या कई गांवों को मिला के, या एक बड़ा गांव तो बड़े गांव में उसमें सरपंच, पंच आदि। अब ग्राम सभा क्या है ये ध्यान रखना, आप कंफ्यूज मत होना। ग्राम सभा का मतलब हो गया कि उस गांव में रहने वाले 18 वर्ष की आयु से ऊपर के सभी लोग ग्राम सभा के सदस्य होते हैं। पुनः सुन लो, किसी गांव में या ग्राम पंचायत में रहने वाले 18 वर्ष की आयु के ऊपर के जो सारे मतदाता है, जिनका कि उस वोटर लिस्ट में नाम है, वोटर लिस्ट में नाम है, वो सारे के सारे जो है इसके सदस्य माने जाते हैं। ठीक है, इसके यानी कि गांव के सारे वोटर।
अब कोई मेहमान आए हुए हैं वो नहीं जुड़ेंगे इसमें, वोटर लिस्ट में जिनका नाम होना ज़रूरी है, मतदाता। तो ये आधारभूत संस्था है। ग्राम सभा का क्षेत्र एक राजस्व ग्राम होता है और सामान्यतः प्रत्येक ग्राम पंचायत की ग्राम सभा होती है। ग्राम सभा के सदस्य उस राजस्व गांव में रहने वाले सभी मतदाता होते हैं। ठीक है, और ये पर, एक तरह से प्रत्यक्ष प्रजातंत्र है, यानी ग्राम सभा की बैठक भी होती है, साल में चार बार लोग इकट्ठे होते हैं और बैठक की अध्यक्षता कौन करेगा? सरपंच ही करेगा। तो सामान्यतः हर तीन महीने में ग्राम सभा की बैठक होती है, तो साल में चार बार हो गई। और मुख्यतः ये तारीख याद रखना, देखो 26 जनवरी और 15 अगस्त, दो तो ये राष्ट्रीय पर्व हो गए। उसके अलावा एक मई मजदूर दिवस, दो अक्टूबर गांधी जयंती, लाल बहादुर शास्त्री जयंती, एक मई दो अक्टूबर, तो देखो एक दो और छब्बीस जनवरी पंद्रह अगस्त, तो ये चार इसकी बैठकें होती है साल में, ज़रूरी है ये बैठकें। इसके अलावा भी की जा सकती है, अध्यक्षता करेगा सरपंच और गांव के सारे वोटर आएंगे। अब सारे आए, आधे आए, जो भी आए, तो फिर उनसे वो डिस्कस करते हैं विकास के मुद्दों पे और पे। ग्राम न्यायालय, ग्राम न्यायालय है ग्राम पंचायत स्तर पर जो न्याय दिलाने के लिए न्यायालय एक्ट 2008 के तहत ग्राम न्यायालयों की स्थापना की गई। पहला ग्राम न्यायालय जयपुर जिले के बस्सी में खोला गया, याद रखना जयपुर जिले के बस्सी में खोला गया। तो ये था अपने ग्रामीण प्रशासन। अब आता है नगरीय स्वशासन। गांव में तो ये हो गया, अब जो छोटे कस्बे हैं, शहर है, उनमें क्या होता है? तो उनमें होता है नगरीय स्वशासन। स्वशासन का मतलब जो नगर है या गांव है वो अपना शासन खुद देखें, वहाँ की जनता शासन खुद देखें, क्योंकि मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री हर गांव-गांव गली-गली की समस्याओं को थोड़ी पहचान सकते हैं। इसलिए गांव के लोग ही अपना नेता चुनकर और उनको जो है अपना कार्य, विकास कार्य करवाते हैं। तो अब यहाँ देखिए कि नगर निगम वाले क्यों आए थे, यानी गांव में अगर मान लीजिए शहर में आपको कोई मकान बनाना है, कुछ कार्य करना है, तो आपको अनुमति लेनी पड़ती है किससे? वहाँ शहर की जो नगर पालिका नगर निगम है उनसे। तो ये कहते हैं कि पहले नगर निगम से स्वीकृति ली और फिर जो है मकान बनाना शुरू किया। तो तब सोनू ने कहा, फूफा जी मुझे ग्राम पंचायत की जानकारी तो है, लेकिन नगर निगम, नगर परिषद और नगर पालिका क्या होती है? तो दोस्तों छोटा शहर है और उसकी आबादी अगर एक लाख तक की है तो वहाँ शहर है या कस्बा टाइप का है तो वहाँ नगर पालिका जो है वो बना दी जाती है। एक लाख से ज़्यादा की आबादी है और एक से पाँच लाख के बीच की आबादी है तो वहाँ पर फिर नगर परिषद बना दी जाती है। जैसे हमारे सुजानगढ़ में पहले नगर पालिका थी, अब आबादी बढ़ गई तो नगर परिषद बन गई है। पाँच लाख से अधिक आबादी होती है तो फिर वहाँ पर नगर निगम बना दी जाती है। सामान्यतः पहले बड़े शहरों में था, अब जो है नगर निगम पहले तो सात संभाग मुख्यालय पर था, अब सभी जिला मुख्यालयों को बना दिया गया है क्या? आप कमेंट करें।
कितने नगर निगम है? तब फूफा जी ने बताया कि यह एक नगरीय शासन व्यवस्था है। नगर में भी क्या होता है, किसी भी शहर को जैसे गाँव में वार्ड में बांटा जाता है, जैसे शहर को भी वार्डों में बांट दिया जाता है। और प्रत्येक वार्ड में एक होता है वार्ड पार्षद या वार्ड मेंबर। तो वो वार्ड मेंबर को हम जनता सीधे वोट देती है। और उसके बाद में जो सभापति है, तो एक बार तो इसमें यह हुआ था कि जो अध्यक्ष है, सभापति है, उनका भी वोट सीधा हुआ था, मगर आजकल ऐसा नहीं। आजकल ये जो चुने हुए पार्षद है वो अपने में से ही एक व्यक्ति को बहुमत के आधार पे चुनते हैं। तो इसलिए जनता केवल पार्षद को ही सीधा वोट देती है। महापौर या सभापति होता है और वार्ड से चुने प्रतिनिधि पार्षद होते हैं। तो मुखिया क्या कहलाता है? अध्यक्ष। नगर पालिका का मुखिया कहलाता है अध्यक्ष, ध्यान में रखें आपके अध्यक्ष। और नगर परिषद का जो मुखिया वो कहलाता है सभापति। और नगर निगम का जो मुखिया वो कहलाता है महापौर। जैसे आप अखबारों में पढ़ते होंगे जयपुर के महापौर ने ये कहा, इस तरह से। जहाँ जनसंख्या पाँच लाख से ज़्यादा हो, माफी चाहूँगा, जहाँ जनसंख्या पाँच लाख से ज़्यादा हो और सालाना आय एक करोड़ से ज़्यादा हो तो वहाँ नगर निगम, ठीक है। एक लाख से पाँच लाख है तो वहाँ नगर परिषद, और पंद्रह हज़ार से एक लाख है तो नगर पालिका। तो ये बात मैंने आपको बता दी है। नगर निगम जैसे बड़े शहर है जयपुर, जोधपुर, अजमेर, कोटा, इनमें महापौर मुखिया अध्यक्ष महापौर कहलाता है। नगर परिषद में सभापति कहलाता है, जैसे हमारे सुजानगढ़ शहर में सभापति महोदय का पद है, और पहले हमारे यहाँ अध्यक्ष का हुआ करता था, यानी नगर पालिका का मुखिया कहलाता है अध्यक्ष। तो ये तीनों याद रखना। शहरी स्वशासन के लिए चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है उन्नीस सौ चौरानवे और वो तिहत्तरवां तिरानवे, तो इनमें संवैधानिक दर्जा दे दिया गया था इनको, शहरी संस्थाओं को भी। और एक चीज़ और है, एक तिहाई वार्ड महिलाओं के लिए आरक्षित रखे गए हैं, एक तिहाई। गाँव में है पचास प्रतिशत आरक्षण महिलाओं को, शहरों में एक तिहाई। अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़े वर्ग, इनके लिए भी जनसंख्या के अनुपात के अनुसार आरक्षण दिया जाता है ताकि सभी की हिस्सेदारी बराबर हो सके। नगरीय प्रशासन के कार्य भी वही रहेंगे, साफ सफाई, स्वच्छता, बिजली, पानी, जन्म मृत्यु पंजीकरण, दमकल, अग्निशमन भेजना, उसके अलावा सार्वजनिक बाग, स्टेडियम, वाचनालय, पुस्तकालय, वृक्षारोपण, आवारा पशुओं से छुटकारा, मेले प्रदर्शनी, <clears throat> रेन बसेरे, यानी जिन लोगों के पास मकान वकान नहीं उनको मकान वगैरह दे देना, ये अनिवार्य कार्य है। शुद्ध जल, रोशनी, साफ सफाई, दमकल, दमकल यानी जो होता है ना अग्निशमन यंत्र, और जन्म मृत्यु पंजीकरण, ये स्वैच्छिक कार्य है। सार्वजनिक कार्य, मेले, स्टेडियम, वाचनालय, वृक्षारोपण आदि।
सोनू बोले, कौन सा काम वार्ड उससे करा जाए यह तय कैसे होता है? तो फूफा जी ने बताया, जैसे गाँव में नुक्कड़ अथवा चौपालों में स्थानीय लोग अपनी स्थानीय समस्याओं पर चर्चा करते हैं। आपने देखा होगा ना, पीपल गट्टे के नीचे बैठे हुए लोग हैं, या कोई चौराहे पे बैठे रहते हैं, ताश खेलते हैं, या कोई चाय के ढाबे बैठते हैं, बातें करते हैं, या बस स्टैंड, तो ऐसे कई स्थल होते हैं। तो वैसे ही शहर के महत्वपूर्ण शहर स्थलों पर लोग बैठकर, कि जैसे कोई बगीचा हो गया, घंटाघर के पास बैठ गए, सुबह शाम या कभी भी अपनी समस्याओं पर चर्चा करते हैं। और ये स्थान सार्वजनिक पुस्तकालय, वाचनालय, घंटाघर हो सकते हैं। ऐसे स्थानों पर चर्चा के बाद में समस्याओं को प्राथमिकता के आधार पर चुनकर पार्षद इनके कार्यों को संस्थाओं के माध्यम से करवाते हैं। यानी आपके गली मोहल्ले की कोई समस्या तो गली मोहल्ले के लोग इकट्ठे हुए आपस में बातचीत की, फिर पार्षद को बताया कि वार्ड मेंबर साहब हमारे ये समस्या है, या नाली नहीं बनी हुई है, या ये समस्या है, सड़क नहीं है, तो फिर इसके लिए वो पार्षद जो है वो उस आवाज़ को उठाता है अपनी नगर पालिका में, और फिर वहाँ से अध्यक्ष महोदय के द्वारा कोई बजट वजट पारित करवाया जाता है। पैसे इनको तीन माध्यम से, केंद्र या राज्य सरकार से, दूसरा विभिन्न शुल्क लगाकर जैसे बिजली संबंधी, मकान संबंधी और जुर्माने के द्वारा, तीसरा है अपने शहरवासियों पर विभिन्न प्रकार के कर लगाकर। तो ये था अपने पाठ। भू राजस्व का मतलब वह कर जो भूमि के प्रयोग के लिए लगाया जाता है। सार्वजनिक कार्य, पेयजल आप जानेंगे। नगरीय स्वशासन की इकाई है तो ये सभी है। नगर पालिका पंद्रह हजार से एक लाख के बीच, नगर परिषद एक लाख से पाँच लाख के बीच जनसंख्या, ये पाँच लाख से ऊपर जनसंख्या पर। पंचायती राज व्यवस्था के लिए तिहत्तरवां और शहरी स्वशासन के लिए चौहत्तरवां, ठीक है। नगर निगम के वार्ड का निर्वाचित प्रतिनिधि क्या कहलाता है? नगर निगम के वार्ड का निर्वाचित प्रतिनिधि <clears throat> मेयर। नगर परिषद के अध्यक्ष को क्या कहते हैं? सभापति। ग्राम पंचायत का मुखिया क्या कहलाता है? ग्राम पंचायत का मुखिया सरपंच। जिला परिषद का मुखिया जिला प्रमुख। पंचायत समिति का सरकारी पदाधिकारी बीडीओ। पंचायत समिति का मुखिया प्रधान। मुख्य कार्यकारी अधिकारी के कार्य सीईओ। ईओ कौन होता है? केवल ईओ अधिशासी अधिकारी बोलते हैं, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। ये होता है नगर पालिका में, ठीक है। नगर पालिका, नगर परिषद, इनमें प्रशासनिक अधिकारी ईओ होता है और जिला परिषद में सीईओ होता है। पंचायत राज के स्वरूप को चित्र द्वारा समझाइए, आप समझा देंगे। आय कहाँ कहाँ से आती है, नगरीय प्रशासन के कार्य, ग्राम सभा, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। गांव के 18 वर्ष से ऊपर की आयु के सभी मतदाता जिनका नाम के मतदाता सूची में उसके सदस्य माने जाते हैं। और साल में साल में चार बैठक होती है, छब्बीस जनवरी, पंद्रह अगस्त, दो आपको कमेंट करके बतानी है। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you.